नमस्कार, मैं advocate Vikas Yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका नई वीडियो में। तो फाइनली हम लेके आ गए हैं आपका CUET PG LLM 2025 के रिगार्डिंग जो भी माइन्यूट इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो इस वीडियो में आपको मिलेगी। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो थोड़ा सा पेशेंस बना के वीडियो देखना, लेकिन हाँ एक चीज़ की गारंटी है, at the end of the video mostly आपको इस Exam के बारे में हर एक चीज़ पता लग जाएगी कि ये Exam आपको प्रिपेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कौन से अच्छे कॉलेजेस हैं, कितना टाइम चाहिए preparation के लिए, ठीक है। तो सारे syllabus वगैरह के बारे में अच्छे से इसमें कवर करेंगे। बाकी बच्चे अगस्त सितंबर से कह रहे थे कि सर थोड़ा बताओ हमें, हमें अभी से preparation करनी है, तो मैंने उन्हें बोला था कि अभी जस्ट आप आए हो थर्ड ईयर में, इतना जल्दी preparation नहीं करनी, लेकिन अभी this is the perfect time, ठीक है। अभी मोस्टली आपके जितने भी फेस्टिवल्स होने थे वो आपके हो गए हैं, अभी बढ़िया, ज़्यादा गर्मी का टाइम भी नहीं है, बढ़िया मौसम भी काफ़ी अच्छा है। तो ये जो आपके आने वाले फोर टू फाइव मंथ्स हैं, this is the best time to prepare for the CUET PG LLM 2025। इस वीडियो में हम वही सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो जिन बच्चों का अभी वेट था, आज फाइनली उनका वेट खत्म हो गया है। आराम से पूरा पेशेंस से इस वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहली बात हम देख लेते हैं कि इस वीडियो में हम कवर क्या-क्या करेंगे, ताकि एंड तक आप बने रहो कि भाई पता तो चले कि हम जो देख रहे हैं वो क्या है एक्चुअल में। ये सब पॉइंट्स आपके at the end of the video clear होने ही चाहिए, ठीक है। तो एक बार आप देख लेना अच्छे से ध्यान से कि क्लियर हुए या नहीं हुए। Still if you have any doubt at the end of the video you can mention your doubt in the comment section, या बाद में भी जो मेरा नंबर मैं दिखाऊंगा आपको वहाँ पे आप पूछ सकते हो। लेकिन फिलहाल आपको मोस्टली डाउट इसी वीडियो से कवर हो जाएंगे। Why you should prepare for this exam CUET PG LLM, पता होना चाहिए। ये नहीं कि सब बच्चे Exam फॉर्म फिल कर रहे हैं, सब बच्चे preparation कर रहे हैं, मेरे क्लासमेट्स, तो चलो हम भी भर देते हैं। भेड़ चाल नहीं करनी है आपको, आपको समझना पड़ेगा वेदर जो आपकी डिमांड है या जो आप जहाँ रह रहे हो, क्या आपको, कुछ लोगों को देखो थोड़ा सा होम फोबिया होता है, मतलब घर से दूर नहीं जा सकते, उनको होम सिकनेस टाइप होता है कि भाई हमें घर के आसपास ही रह के पढ़ना है, ज़्यादा दूर नहीं जाना है। तो उन बच्चों के लिए ये एक अच्छा Exam हो सकता है। मोस्टली यहाँ पे Central Universities ऑप्शन है आपके पास, State Universities हैं, Deemed Universities हैं, Private Universities हैं, कुछ भी अच्छी हैं वो भी। तो अगर आपके स्टेट में कोई अगर आपके आसपास है तो आप वहाँ पे कंसिडर कर सकते हो, ज़्यादा दूर जाने की आवश्यकता है नहीं आपको। Name of all the participating universities for the LLM as per the 2024 session. अभी आपको पता हो 2025 session के लिए नोटिफिकेशन नहीं आया, तो अभी हम जितना भी ऑब्जर्वेंस एनालिसिस है आपका जो लेटेस्ट Exam था, जो लेटेस्ट session था 2024, उसी के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो, जितनी भी आपकी Participating Universities थी LLM Exam के लिए, just like your central university, state, deemed, private, इन सब के बारे में बताएंगे कि ये यूनिवर्सिटीज़ थी, तो आप देख लेना, आपको जो अच्छी लगे आप पर्टिकुलरली उस टाइम अपना Exam के टाइम जब नोटिफिकेशन निकलेगा तो फॉर्म फिल करने के टाइम आपको उनको टिक करना होता है कि हाँ I am interested in this. तो मेरे अकॉर्डिंग टिक आप सभी कर दीजिए, उसमें कुछ लॉस है नहीं। जब at the at on the time counselling की बात आएगी, जब आप जिस जिसमें आपका इंटरेस्ट हो वहाँ पे आप पे कर देना, क्योंकि इस टाइम तो जो Exam की फीस है उसी के अंदर सब आपका टिक अलाउड है, ठीक है।
Some important information about the exam, जो बहुत ही छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है उसको भी आप थोड़ा ध्यान से सुनना कि नोटिफिकेशन कब तक आएगा, Exam कब तक होगा, एट द एंड पैटर्न क्या है Exam का, ठीक है। वैसे लास्ट ईयर पैटर्न चेंज हो गया था, उससे पहले जो प्रीवियस 2021 था, 2022 था, 2023 था, इनमें पैटर्न अलग था, ठीक है। तो 2024 में पैटर्न अलग था, तो इस बार देखना है कि 2025 में ये सेम पैटर्न रहेगा या वो चेंज कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम 2024 के अकॉर्डिंग ही देखेंगे। How to prepare for the exam, most demanding question for the student कि सर कैसे हम प्रिपेयर करें। syllabus इस Exam का सबसे ज़्यादा वास्ट है। सबसे मेन दिक्कत यही है कि इसके अंदर जितना भी आप लॉ के अंदर सब्जेक्ट सोच सकते हो, जितनी भी वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स आप सोच सकते हो, जो आपने शायद ऑप्ट भी नहीं करे होंगे एलएलबी में, क्योंकि भाई देखो एट मैक्स 5 ये सब्जेक्ट ही होते हैं, 5 टू 6 सब्जेक्ट पर सेमेस्टर। तो आप कितने सब्जेक्ट ऑप्ट कर लोगे, आपका कुछ ना कुछ तो छूटेगा। अगर आप ऑप्ट 1 करोगे, ऑप्ट 2 करोगे तो ऑप्शन 3 छूट जाएगा आपका। अगर जिसने ऑप्शन 1 और ऑप्शन 3 चुना है तो ऑप्शन 2 छूट सकता है आपका। तो कुछ ना कुछ किसी भी हर एक बच्चे का छूटेगा, ठीक है। तो ऐसी बात नहीं है कि हर एक बच्चे ने सब कुछ पढ़ा होगा, लेकिन हाँ, how to tackle smartly with this kind of a vast syllabus, यही हम डिस्कस करेंगे आपका। Time required for the desire coverage of this syllabus. देखिए ये क्वेश्चन टोटली डिपेंड करेगा कि आपका बैकग्राउंड कैसा है, एलएलबी में आपने कितनी मेहनत करी है। अगर एलएलबी में आपने बहुत अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करी है तो शायद आपको उन चीज़ों को बस क्विक रिवीजन ही चाहिए, तो उन बच्चों के लिए ज़्यादा टाइम नहीं चाहिएगा, ठीक है। वो लास्ट में भी अगर जो मेरा क्रैश कोर्स चलेगा उसमें भी कर सकते हैं, जैसे लास्ट ईयर भी हुआ था। लेकिन अगर कुछ बच्चों का एलएलबी थोड़ा सा वीक रह गया है, ज़्यादा उन्होंने ध्यान से अच्छे से वास्ट नहीं पढ़ा है, then those kind of students have to work hard. आने वाले जो 4-5 मंथ हैं उसमें उन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी अगर अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो, ठीक है। तो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ अगर हम बात करें, Central Universities जो आपकी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ आप कह सकते हो, जहाँ पे फीस काफ़ी कम होगी आपकी, दिल्ली यूनिवर्सिटी है, बी एच यू है आपका बाबा भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ है। ये कुछ 3-4 यूनिवर्सिटीज़ हैं। एक आपका चाहो तो पौंडीचेरी भी ले सकते हो आप। आजकल Deemed Universities में आपका टिस जो है, Tata institute of social sciences, ये भी काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ पे भी बच्चे जाते हैं। इसमें एक इंटरव्यू होता है Exam के बाद, आपका इंटरव्यू देना पड़ेगा। देखो Exam के बाद इस Exam में काउंसलिंग अलग से करवानी पड़ती है आपको इन अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के लिए। इनके पोर्टल ओपन होते हैं, जैसे आपका रिजल्ट आएगा उसके कुछ टाइम बाद पोर्टल ओपन होता है, वहाँ पे आपको फिर से अपनी सारी डिटेल्स को फिल करना होता है, जो भी आपका स्कोर आया उसके अकॉर्डिंग। देन फिर वहाँ पे मेरिट लिस्ट निकलेगी, अगर उसमें आपका नाम आ गया then you are eligible to pay the fee in that university. तो ये प्रोसीजर है। लेकिन जैसे आपके जो चेयरमैन है यूजीसी वाले, उन्होंने बताया था कि 2025 से ये शायद काउंसलिंग वाला पार्ट ये करने की अलग से सेपरेट करने की नीड नहीं है, वो आपका इसी Exam में जैसे आप फॉर्म फिल करोगे नोटिफिकेशन के टाइम, उसी में ही काउंसलिंग इंक्लूड हो जाएगी। अलग से बार बार ये नहीं, क्योंकि अलग से आपको हर यूनिवर्सिटी के लिए पे करना होता है, किसी में 300, किसी में 200, किसी में 250, कुछ में फ्री भी होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मोस्टली सब में इतनी रेंज होती है, कईयों में तो 500 भी है, ठीक है, 500 है, 800 है, तो वो थोड़ा आप देखना, ठीक है।
तो my new batch online coaching classes update, उसके रिगार्डिंग भी हम at the last of the video बात करेंगे, किन बच्चों को कोचिंग की आवश्यकता पड़ेगी और कैसे आप उसमें एनरोल करा सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर रहेगा इस वीडियो में, ये हम इस तरीके से हम पूरा क्रोनोलॉजी रहेगी, इस तरीके से हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सो, पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, why you should prepare for the CUET PG LLM exam. Simple सी बात देखो, ऐसा है कि हर एक बच्चा एनएलयू में नहीं जाना चाहता है, हर एक बच्चा एनएलयू की फ़ीस को अफोर्ड नहीं कर सकता है, हर एक बच्चा ज़रूरी नहीं है कि उसको जो स्टेट वाला एनएलयू चाहिए वो उसे मिला ही हो, ठीक है। हर एक बच्चा एनएलयू का जो पैटर्न है उसे वो पसंद नहीं आए, क्योंकि एनएलयू का पैटर्न ऐसा है कि आपको सुप्रीम कोर्ट के लेटेस्ट जजमेंट्स पढ़ने होते हैं। मोस्ट प्रॉब्लम मैं बताऊं तो लास्ट के दो तीन साल के judgement, two to three years previous judgement तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। इवन आप देखोगे कि फाइव ईयर्स तक के, सिक्स ईयर तक के भी कई बार जजमेंट्स के क्वेश्चन पूछ लेता है। पैराग्राफ बेस्ड पैटर्न होता है, कई बार ट्वेंटी पैराग्राफ्स आते हैं, सिक्स क्वेश्चन पर ईच पैराग्राफ, ठीक है। कई बार आपके टेन पैराग्राफ्स आ जाएंगे, ट्वेल्व क्वेश्चन ईच पैराग्राफ। तो पैराग्राफ बेस्ड स्टडी होती है, थोड़ा सा पैराग्राफ में से आपको क्वेश्चन मिलते हैं। बाकी आपने अगर वो जजमेंट नहीं पढ़ा तो आप most of the seventy to eighty percent question solve नहीं कर पाओगे। थोड़ी सी उसके अंदर आपकी थ्योरी नॉलेज भी चेक कर लेते हैं, ठीक है, कोई मैक्सिम वगैरह पूछ ले, कोई कंसेप्ट वगैरह पूछ ले, तो वो सब आप थ्योरेटिकल नॉलेज के थ्रू कर पाओगे। और काफ़ी क्वेश्चन आपके जजमेंट अगर आपने रीड करी तभी कर पाओगे कि भाई इस केस में कौन से आपके जज थे, ठीक है, क्या आपका ओपिनियन आया था, माइनॉरिटी में क्या ओपिनियन दिया था, मेजोरिटी में क्या दिया था। तो काफ़ी डीप स्टडी हो जाती है आपके एनएलयू के। अगर क्लैट पीजी एलएलएम की तैयारी जो बच्चों करोगे तो उनको पता होगा। अभी जैसे फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2024 को आपका एग्ज़ाम है, जो 2025 साइकिल है उसका, जो क्लैट पीजी एलएलएम है आपका, तो उसके लिए अलग स्ट्रेटेजी है, उसके लिए अलग अलग preparation है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स उसमें इंटरेस्टेड होते हैं जिनको भाई कॉर्पोरेट लॉयर बनना है आगे चल के, या पहले से एनएलयू से पढ़े हुए हैं, तो वो थोड़े इंटरेस्टेड होते हैं उनमें। बाकी नॉर्मली स्टूडेंट्स इसकी preparation करते हैं, इसमें भी काफ़ी बच्चों की स्ट्रेंथ काफ़ी होती है। जैसे अराउंड इसमें eleven thousand to twelve thousand, twelve thousand five hundred के अप्रोक्स स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं। अपीयर बता रहा हूँ मैं, ठीक है। बाकी अप्लाई तो आई थिंक फिफ्टीन एटीन के एटीन थाउजेंड के अराउंड भी करते हैं एलएलएम के लिए। बाकी ये काफ़ी बड़ा एग्जाम होता है सीयूटी का, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट एग्जाम कह लो आप, या Central University, कॉमन यूनिवर्सिटी शायद इसका फुल फॉर्म है पूरा। तो अगर आपको सेंट्रल में, स्टेट में, डीम्ड में या Private Universities में अगर आपको एडमिशन लेना है और वो यूनिवर्सिटीज़ ने अपने आप को लिस्टेड कर रखा है, it means those universities only accept you as a student only after considering if you have appeared in this exam और नॉट, ठीक है। तो अगर आप अपीयर हुए, आप उस कैटेगरी में फॉल कर रहे हो, आपने जो मेरिट लिस्ट है उनकी फुलफिल कर दिया है, then you can take the admission in these kind of universities जिनमें उन्होंने अपने आप को लिस्टेड किया हुआ है। तो एप्लीकेशन फ़ी आपको पता होगा क्लैट की थोड़ी ज़्यादा है, अराउंड फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड लगभग पड़ जाती है। इवन आप प्रीवियस ईयर के लिए भी आप पे करते हो वहाँ पे। तो एप्लीकेशन फ़ी इस एग्ज़ाम की काफ़ी अफोर्डेबल है।
जैसे जनरल के लिए है, ओबीसी के लिए है, ये आपका एस सी एस टी के लिए, ये आपका पी डब्ल्यू बी डी के है। लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग हम देखें। इसके अंदर ऐसा भी होता है क्योंकि आप इस एग्ज़ाम में और बहुत से सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन बना के भी बहुत से लोग बच्चे एग्ज़ाम देते हैं। मान लो किसी को एल एल बी के बाद एम ए करना है या और कुछ करना है, साथ में और भी एग्ज़ाम देने हैं जैसे एम एस सी का देना है, तो फिर इसके अंदर सब्जेक्ट्स आप ऐड भी कर सकते हो एडिशनल थोड़ी सी कॉस्ट देके, ठीक है। तो इस फीस में शायद आपको दो सब्जेक्ट्स फ्री होते हैं, तो आप देख लेना कि आपको और किसी का एग्ज़ाम देना है एक। कॉलेज फ़ी आपकी अफोर्डेबल है, बहुत ही अफोर्डेबल फ़ीस है। मैं आपको इतना बता सकता हूँ, डी यू का बता सकता हूँ मैं। डी यू एल एल एम में अगर आप देखोगे तो कुछ नहीं है, बस आपको सिंपल आई थिंक पूरी की पूरी एल एल एम डिग्री आपकी बहुत सस्ते में हो जाती है, थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड में आपका अगर ट्यूशन फीस, आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस सब कुछ हम देख लें तो इतने में आपका कवर हो जाता है, ज़्यादा कुछ है नहीं उसमें। एल एल बी की भी तो बहुत कम फीस है, अगर थ्री एल एल बी की बात करें डी यू की, around eight thousand nine thousand per sem fees होती है, ज़्यादा नहीं होती है, तो बहुत लीनियंट फ़ीस होती है, तो आप आराम से कवर कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। वरना आप अलग यूनिवर्सिटीज़ में देखोगे बड़ी बड़ी, इवन स्टेट की भी कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ मिल जाएंगी आपको जो थोड़ी कॉस्टली हो सकती हैं, लेकिन जितनी भी Central Universities हैं, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो आपको अफोर्डेबल प्राइस पे मिल जाएंगी, ज़्यादा इसमें कुछ आपको फ़ीस का कुछ है नहीं। इसीलिए बच्चे mostly D U, B H U, B B U के लिए बहुत ज़्यादा टारगेट करते हैं और इन्हीं की कट ऑफ आप देखोगे सबसे ज़्यादा हाई जाती है इस प्रीफरेंशियल ऑर्डर में, ठीक है। तो एक और चीज़ है, जैसे इस बच्चे इस एग्ज़ाम में वही बच्चे थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं जिनको आगे चल के यूजीसी नेट लॉ में अपीयर होना है। क्यों? क्योंकि अगर आप क्लैट के थ्रू अगर आप एलएलएम कर रहे हो तो बिल्कुल पैटर्न अलग है वहाँ पे, ठीक है। और ऑन द सेम हैंड अगर यूजीसी नेट के लिए अगर आप preparation कर रहे हो तो यूजीसी नेट का जो पेपर टू होता है, पेपर वन आपको पता है जनरल सब बच्चों का सेम होता है, पेपर टू जो आपका लॉ सब्जेक्ट डोमेन है उसका होता है, इसके अंदर हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। अब आप देखोगे जो इनके क्वेश्चंस का लेवल है यूजीसी नेट का और आपका जो C U T P G L L M का जो लॉ का पेपर आएगा उसका जो लेवल है काफ़ी हद तक सेम, एट्टी नाइन्टी परसेंट आप देखोगे सेम ट्रिकी लेवल, सेम आपका एग्जाम्स का hard level, easy level, medium level वही दिखेगा। इवन मैंने मोस्टली लास्ट ईयर जब बच्चों को पढ़ाया था क्लास में तो मैंने यूजीसी नेट के लास्ट के फोर टू फाइव ईयर्स के क्वेश्चन भी सोल्व करवाए थे, तो उनको काफ़ी बेनिफिट मिला क्योंकि पैटर्न ही ऐसा है। अगर आप एनालिसिस करोगे लास्ट के फोर टू फाइव ईयर्स तो आपको भी दिखेगा यूजीसी नेट का इस एग्जाम से काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन आपको दिखेगा। तो अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बताऊं, अगर आप आज अच्छे से मन लगा के इस एग्ज़ाम की तैयारी कर लोगे तो कहीं ना कहीं आपकी यूजीसी नेट लॉ की preparation हो रही है इनडायरेक्ट वे में, ठीक है। तो वो कि आपका क्लैट एलएलएम में ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि क्लैट एलएलएम में आपका पैटर्न पूरा अलग है। इवन क्लैट एलएलएम में अगर आप जा रहे हो तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप कल को जाकर यूजीसी नेट दोगे ही दोगे, लेकिन मोस्टली जो बच्चे इस टाइप के इन कॉलेजेस से एलएलएम की डिग्री करते हैं तो I think they are interested more in the academics.
ठीक है। तो अकेडमिक्स में इंटरेस्टेड हो तो आई थिंक आप पीएचडी में जाओगे, पीएचडी थ्रू जेआरएफ करोगे या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है आपको, पीएचडी करना है नॉर्मल, तो उसके लिए आपको यूजीसी नेट का Exam देना पड़ेगा, जो आप जैसे ही एडमिशन लोगे उसके एक साल बाद आप दे सकते हो, जैसे फाइनल ईयर में आओगे, है ना। थोड़ा सा ध्यान रखना कि जी आपका टारगेट क्या है उसके बेस पे अपेयर आप इस Exam को डिसाइड करना कि हाँ मेरे को ये Exam की preparation करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। ये सब रीजंस आपको दिखेंगे कि हाँ एक आपको फाइनेंशियल मैटर दिख सकता है, क्योंकि हर एक बच्चा डेढ़ दो लाख रुपए एनएलयू की फ़ीस नहीं दे सकता है, ठीक है। हर एक बच्चा ज़रूरी नहीं है कि दूर जाके पढ़ने का उसका मन करे, अपने घर के आसपास ही पढ़ना चाहता है वो। हर एक बच्चा ज़रूरी नहीं है कि उसको कॉरपोरेट लॉयर ही बनना है, एलएलएम वगैरह करे तो क्लैट से ज़रूरी नहीं है, केवल उसको अकेडमिक में इंटरेस्ट है तो वो यहाँ पे अच्छे से, बहुत अच्छे से पढ़ाया जाता है। D U B H U B B U में तो इन तीन यूनिवर्सिटीज़ की तो देखो मैं गारंटी लेता हूँ, बाकी तो कहीं ज़्यादा मुझे आइडिया है नहीं बाकी यूनिवर्सिटीज़ का, लेकिन इनमें पढ़ाई का लेवल काफ़ी अच्छा होता है। अगर आप में इनमें से किसी में भी हो रहा है तो बहुत वेल एंड गुड है, अच्छे से आप एलएलएम कीजिए। देन फिर आप यूजीसी नेट के लिए preparation कीजिए, एकेडमिक लेवल में अपने आप को अच्छा बनाइए, है ना। तो डिपेंड करता है कि आपका गोल क्या है, टारगेट क्या है। बाकी आप एलएलएम करके तो कहीं से भी एलएलएम कर लो, आप यूजीसी नेट तो अपीयर हो ही जाओगे Exam देने के लिए। लेकिन इस Exam की preparation के साथ साथ आपको डेफिनेट यूजीसी नेट एलएल जो लो का Exam है उसमें डेफिनेट आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो अगर हम देखें तो Central Universities LLM के लिए आप देखोगे एज पर 2024 session, तो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये आपकी Central Universities हैं जो आपकी एलएलएम प्रोवाइड करती हैं। कोई एक दो अगर रह भी गई होगी तो शायद देख लेना आप, लेकिन मोस्टली कोशिश मैंने यही की है 99.99% की एरर फ्री चीज़ें हों आपके पास। तो थोड़ा सा आपको आइडिया लग गया होगा। ये these are the arrange in chronological order. ये थोड़ा आपको एक बार देख लेना, 2023 में तो था ये, 2024 में मुझे इसका आइडिया है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने इसको ले लिया यहाँ पे। बाकी सब ये 2024 में तो है ही, ठीक है। तो एक बार देख लेना, बाकी ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज है आपकी कि ये यूनिवर्सिटीज़ आपके स्टेट में जो Central Universities हैं वो हैं आपकी। कुछ स्टेट्स में एक से ज़्यादा भी मिलेंगी आपको, वरना हर स्टेट में एक तो आपको दिखी जाएगी। तो आप चाहो तो अपना वहाँ से कर सकते हो। Central Universities हैं, वेटेज अच्छी होगी आपको। आगे चल के जब यूजीसी नेट के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए इंटरव्यू दोगे तो Central Universities का अलग से एक बेनिफिट मिलता है आपको, ठीक है। तो आप चाहो तो Central Universities को ज़्यादा फोकस रखना। कुछ आपकी State Universities भी अच्छी होती हैं, ऐसा नहीं है। बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छी मिलेगी आपको, देवी अहिल्या विश्वविद्यालय भी काफ़ी जाना माना है, ठीक है। Sardar Patel university of police Rajasthan में जो जोधपुर में है, ये भी काफ़ी अच्छा बताते हैं। तो देख लेना आप कि भाई यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू भी आप देखोगे जब आपकी रैंकिंग आती है यूनिवर्सिटीज़ की, जो पूरा जो पर ईयर निकालते हैं आपका मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, तो उसके अंदर यूनिवर्सिटी जम्मू की भी काफ़ी अच्छी रैंकिंग है। तो आप देख लेना कि आपको क्या करना है। लेकिन ये आपकी State Universities हैं, इनका पैटर्न थोड़ा सा आपको अलग मिलेगा सेंट्रल से। लेकिन मैं प्रीफर करूँगा आपको कि आप सेंट्रल में ही जाना, और सेंट्रल में भी जो यूनिवर्सिटीज़ आपको जब से अच्छी मिलेंगी वो मैंने बताया आपका D U, B H U, B B बी बी यू है आपका एंड आपका बी एच यू है। और अगर फिर भी आपको अगर इतनी दूर नहीं जाना, अगर आपके ये घर के आसपास नहीं पड़ते, देन आप जो भी आपकी यूनिवर्सिटीज़ आपको अच्छी लगती है अपने घर के आसपास, तो आप वहाँ पे जा सकते हो, लेकिन प्रीफर करना Central Universities में आप जाओ, ठीक है। उसके बाद Deemed Universities हैं जो शायद 2024 से ही कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐड हुई हैं आपकी। एक तो टिस है, पहले नहीं था, 2024 से ही इसका इंट्रोडक्शन हुआ है, तो इसमें भी काफ़ी बच्चे जाते हैं और बहुत ही बढ़िया इंस्टीट्यूट है ये भी, आपको मुंबई में है इसका कैंपस एंड इसके अंदर एक इंटरव्यू होता है आपका। तो इसके अंदर ज़्यादा मार्क्स तो नहीं चाहिए होते, अराउंड जैसे लास्ट ईयर मेरी एक स्टूडेंट थी उसका हो गया है, तो उसके कुछ अराउंड मार्क्स तो इतने ही थे उसके 150 के अप्रोक्स, तो उसका हो गया था, ठीक है। लेकिन इंटरव्यू में शायद उसने अच्छा परफॉर्म किया है। इंटरव्यू में अगर आप अच्छा परफॉर्म करोगे तभी आपको थोड़ा सा एज मिल पाएगा, वरना चाहे आप अच्छे नंबर ले आओ, 200 मार्क्स ले आओ, इंटरव्यू में आपने बहुत ख़राब किया तो आपके वहाँ मार्क्स कम हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन 200 वाला बच्चा क्यों जाएगा टिस में, उसका तो डी यू में आराम से हो जाएगा, बी एच यू में हो जाएगा, ठीक है। Private Universities for LLM as per the 2024 session में देखें तो these are the Private Universities, ठीक है। इसमें के लिए तो आप कभी भी चले जाओ, इनके लिए कुछ है ही नहीं। ये आपको बहुत से दिख जाएंगे, आपको मैसेज करेंगे। अगर आपने इनको गलती से टिक भी कर दिया ना अपने जब फॉर्म भरते टाइम, तो इनके पास आपका सारा डाटा वाटा, मतलब जो भी आपने एग्ज़ाम देना है, आपके नंबर वगैरह हैं, तो उनके पास चला जाएगा कि दैट भाई अच्छा बच्चा है। वो आपको फ़ोन कर करके इतना परेशान कर देंगे, मैसेज कर करके, कर करके, मेल कर करके। तो आप देख लेना, आप चाहो तो Private Universities में से अगर आपको फिर भी कोई बहुत ज़्यादा एक आधी अच्छी लग रही है तो उस पर आप टिक करना, बाकी Private Universities पे तो आप चाहो तो टिक भी नहीं कर सकते हो, सही रहोगे, ठीक है। तो कुछ ये 48 हैं आपके, 24 यहाँ पे, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले लेना एंड 24 आपको ये नेक्स्ट मिल जाएंगे। तो 48 टोटल्स हैं आपकी जो LLM प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। बाकी तो CUET PG में तो और पता नहीं कितनी आपकी Private Universities हैं, लेकिन हमारा काम केवल LLM से कनेक्शन है हमारा, तो LLM के लिए यही आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कुछ Important Information इस Exam के बारे में, जो कि बहुत ही ज़रूरी है आप सबके लिए। आई थिंक यही जानना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी था। ये सब तो Exam के बाद की बातें थी जो हमने पहले डिस्कस करी हैं। देखिए नोटिफिकेशन अगर लास्ट ईयर की बात करें, लास्ट ईयर की बात करें, जैसे 2024 session की बात करें, तो उन बच्चों का नोटिफिकेशन आपका आया था ट्वेंटी सिक्स ऑफ दिसंबर 2023, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबली इस बार भी आपका दिसंबर में ही आएगा अगर 2025 के session की बात करें। अगर थोड़ा सा फास्ट काम करेंगे तो नवंबर में आ जाएगा, इससे ज़्यादा तो कुछ है नहीं। अभी आज है आपका इलेवेंथ ऑफ नवंबर 2024, तो आई थिंक नवंबर के एंड तक आ जाएगा या दिसंबर के फर्स्ट वीक तक आ जाएगा। पिछली बार दिसंबर के जस्ट एंड में आया था, वो डिपेंड कर सकता है, लेकिन अभी जस्ट बिल्कुल आने ही वाला है, कभी भी within 2 week, 3 week, 1 month या फिर फाइव वीक्स सिक्स वीक्स बाद तो आना ही आना है। तो आप देख लेना कि टच में रहो थोड़ा सी यू टी की वेबसाइट में, पी जी एल एल एम जो आपका सी यू टी पी जी है उसकी वेबसाइट में, आई थिंक ये वेबसाइट है P G C U T dot Samarth dot A C dot in, कुछ ऐसा है। लेकिन थोड़ा वेबसाइट पे भी ध्यान लगाए रखना, क्योंकि पिछली बार 2023 में अलग वेबसाइट थी, 2024 में अलग वेबसाइट बन गई, तो 2025 के लिए देख लेना आप कहीं अलग वेबसाइट ना बना दें, ठीक है। फिलहाल जो भी छोटी से छोटी माइन्यूट इन्फॉर्मेशन रहेगी वो मैं आपको वीडियोस के थ्रू इस चैनल पे बताऊंगा, ठीक है। तो आप थोड़ा सा टच में रहना। Exam के पैटर्न की बात करें तो 2024 session जो लेटेस्ट Exam हुआ था, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 75 क्वेश्चंस आपके Exam में आते हैं। ये Exam आपका सीबीटी मोड होता है, computer based test online mode exam होगा। आपको थोड़ा सा कंप्यूटर पे वर्क करना आना चाहिए, आपको कंप्यूटर पे क्वेश्चंस पढ़ने की हैबिट डालिए आप थोड़ा सा। अब डिजिटल मोड में मोस्टली Exam होते हैं, आपको पता है, ठीक है। इस बार यूजीसी नेट करवाने की कोशिश तो करी थी ऑफलाइन मोड में, लेकिन पेपर लीक हो गया। तो आप सोचो कि एनटीए मोस्टली फेवरेबल रहेगा आपका ऑनलाइन Exam करवाने में, वो ज़्यादा रिस्क नहीं लेगा। मार्क्स पर क्वेश्चन की बात करें तो हर क्वेश्चन के लिए आपको प्लस फोर मार्क दे दिए जाएंगे अगर आपका आंसर करेक्ट है। तो इस हिसाब से आपके मैक्सिमम मार्क्स कितने हो जाएंगे, seventy five into four, three hundred में से आपकी जो भी नंबर आएंगे वो दिखाए जाएंगे, तो maximum marks is three hundred. Language की बात करें तो आप जब फॉर्म फिल करोगे तो आपको चूज़ करना होगा कि भाई इंग्लिश है या हिंदी है। जो लैंग्वेज आप चूज़ करोगे बाय डिफ़ॉल्ट उसी लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन आएंगे। लेकिन Exam के अंदर भी आप चाहो तो कर्सर होता है यहाँ पे, उस क्वेश्चन पे क्लिक करके आप उस क्वेश्चन को चाहो तो इंग्लिश में भी देख सकते हो, चाहो तो हिंदी में भी देख सकते हो, यानी कि जो आपकी डिजायर्ड लैंग्वेज है उससे हटके भी आप देख सकते हो। लेकिन जिन बच्चों ने जो लैंग्वेज चूज़ करी डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज में क्वेश्चन उनका उसी लैंग्वेज में अपीयर होगा। <clears throat> नेगेटिव मार्किंग की बात करें, यस इस Exam में नेगेटिव मार्किंग होती है, वन मार्क आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा अगर आपने रॉन्ग आंसर दिया है तो। टोटल टाइम की बात करें तो आपका 105 मिनट्स होती हैं 475 क्वेश्चंस, ठीक है। इससे पहले हम बात करें तो 2023 Exam में टोटल 100 क्वेश्चन होते थे। पार्ट ए होता था, पार्ट बी होता था। पार्ट ए में आपके जीके के क्वेश्चन आते थे, मैथ के, रीजनिंग के, इंग्लिश के, 25 क्वेश्चंस ये होते थे एंड पार्ट बी में 75 क्वेश्चंस लो के होते थे और उनके लिए आपको टू आवर्स का टाइम दिया जाता था। लेकिन अब आपका देखोगे ये सब पैटर्न कोई भी लेना देना नहीं है आपका, फिलहाल लेटेस्ट पैटर्न यही है। बाकी एक बार हम देखते हैं, अगर पैटर्न चेंज होगा तो मैं आपको फिर से एक वीडियो बना के बता दूंगा, ठीक है। How to prepare for this exam, तो ये भी एक काफ़ी अच्छा, थोड़ा ध्यान से सुनना आप कि भाई सेल्फ preparation करनी है आपको या फिर थोड़ी सी हेल्प लेनी है आपको, थोड़ा से आप थोड़ा सा ध्यान से समझना कि हर बच्चे की देखो डिमांड अलग होगी, हर बच्चे का बैकग्राउंड, एजुकेशन बैकग्राउंड, हर बच्चे को कितनी मेहनत करनी है, किसी को कम मेहनत में समझ में आएगा, किसी को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो किसी को हेल्प भी लग सकती है, तो ये सब आपको खुद देखना है, ठीक है।
तो अगर सिलेबस की बात करें, सिलेबस देखो काफ़ी वाइड है। अराउंड आप देखोगे वेबसाइट पे 15 पेजेस का सिलेबस है। एक बार मैं आपको दिखा भी दूंगा, जस्ट अभी भी मैं एक बार प्रेजेंटेशन कंप्लीट कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको सिलेबस से एक बार गो थ्रू करा दूंगा कि भैया ये आपके topics दे रखे हैं। लगभग भैया जितने भी आप सब्जेक्ट सोच सकते हो सारे सब्जेक्ट वहाँ पे दे रखे हैं। तो बड़ी हंसी आएगी आपको कि ये एक दो सब्जेक्ट और भी लिख सकते थे क्या, क्योंकि उन्होंने सब कुछ लिख दिया है सिलेबस बनाने वाले। और ऐसा नहीं है, देखो ब्यूटी क्या है इस Exam की, ऐसा नहीं है कि जो भी लिख दिया है वो अननेसेसरी लिखा है। आपको जो सब्जेक्ट्स लिखे हैं देखना उनसे एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, एक दो ऐसे। इस Exam में वैरायटी की बात यही है कि अराउंड 30, 35, 36 topics हैं और उन सबसे क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आप देखोगे तो लगभग आपको मोर और लेस मिनिमम 85 टू 90% तो syllabus कवर करके जाना ही पड़ेगा, वरना आपको दिक्कत हो जाएगी वहाँ पे। मान लो कि भाई साइबर लॉ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दी, 4 क्वेश्चंस पूछ लिए, आईपीआर को दे दी, 6 क्वेश्चन पूछ लिए, तो ये आपको देखना पड़ेगा। तो ये सब मैंने पूरा एनालिसिस करके दिया हुआ है कि हाँ भाई कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं कि वो तो यू हैव टू रीड, उनको आप स्किप मत करना। हाँ कुछ सब्जेक्ट्स आप चाहो तो छोड़ सकते हो, वो ज़्यादा आपको Exam में इशू क्रिएट नहीं करेंगे और उनको पढ़ोगे तो ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा और मोस्टली क्या पता वो ऑप्शनल सब्जेक्ट भी हों, आपने नहीं भी पढ़े हो। तो वो एनालिसिस पूरा मैंने आपको करके दे दिया है 2021 का, 2022, 2023। ये मेरा लास्ट ईयर का वीडियो है। अभी मैं कुछ दिन में आपका with in a week two week आपका धीरे धीरे करके 2024 के जो 75 क्वेश्चन आए थे आपके LLM के, उनका भी मैं पर क्वेश्चन आपका पर सब्जेक्ट, ठीक है, कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन में कैसे क्वेश्चन आए हैं, पूरा का पूरा मैं एक बढ़िया सा एनालिसिस करके 2024 का भी बना के दे दूंगा आपको सॉल्यूशन, जो भी एनालिसिस है इनका तो मैं सॉल्यूशन ही बना के दूंगा 2024 का। तो आप थोड़ा सा अभी चैनल के साथ टच में रहना, क्योंकि अभी बहुत अच्छे अच्छे आपको इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलेंगे। तो एनालिसिस करिए आप, आपको ये वीडियो बहुत ही लोगों ने देखा है, बहुत ही अच्छा लोगों को पसंद आया है, तो आप भी एक बार देख सकते हो। काफ़ी मैंने अच्छे से बताया कि हाँ ये ये सब्जेक्ट्स हैं and this subjects are very important as per your UGC NET also. मैंने बताया है कि क्लबिंग हो जाएगी आपकी एट द एंड, तो फिर preparation इस हिसाब से करो कि एट द एंड जब यूजीसी नेट की preparation करो तो आपको कोई ज़्यादा दिक्कत ना आए, ठीक है। तो आप थोड़ा देख सकते हो इन सब का वीडियो। मैं आज आप बोलोगे तो मैं जैसे ही वीडियो एंड होगा यूट्यूब में तो मैं वहाँ पे वीडियो के एंड में इसका मैं जो पॉपअप भी दे दूंगा इस वीडियो का, तो आप जस्ट उस पर क्लिक करना और आपको दिख जाएगा, ठीक है। सो यही एक इसके अंदर स्ट्रेटेजी रहेगी, कौन से सब्जेक्ट्स को चूज करना हमें, तो हमें प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी, पहले उन सब्जेक्ट्स को पढ़ना पड़ेगा। ये नहीं कि कुछ भी पढ़ने आप बैठ गए और बिना बिना कोई स्ट्रेटेजी के, बिना कोई प्लान के आप preparation कर रहे हो, तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए खतरनाक साबित हो सकती है। जैसे मैंने बताया कुछ यूनिवर्सिटीज़ वास्तव में बहुत अच्छी हैं, इनके लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि सब बच्चों की यूनिवर्सिटीज़ चाहिए होती हैं, कहीं ना कहीं काफ़ी बच्चों को चाहिए होती हैं। कुछ बच्चे इनमें एडमिशन भी हो जाता है फिर भी नहीं लेते हैं एडमिशन, वो एक अलग एक्सेप्शन केस हो सकता है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि हर कोई बच्चा दूर नहीं जाना चाहता। साउथ के बच्चे D U, B H U, B B U में क्यों आएंगे, वो पौंडीचेरी में चले जाते हैं। पौंडीचेरी भी कोई कोई बेकार ऑप्शन नहीं है, बहुत ही अच्छी प्यारी यूनिवर्सिटी है। हाँ थोड़ा कुछ टाइम से उसका मैनेजमेंट इतना अच्छा नहीं हो पा रहा है, लेकिन पौंडीचेरी बहुत ही रिफाइंड यूनिवर्सिटी है, वहाँ का इन्वायरमेंट भी काफ़ी बढ़िया है। तो पौंडीचेरी में नॉर्थ वाले तो बहुत से बच्चे जाते हैं पौंडीचेरी का एनवायरनमेंट की वजह से, बगल में बीच भी है वहाँ पे, तो एनवायरनमेंट काफ़ी बड़ा कैंपस भी है और रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है, ऐसी बात नहीं, बहुत पुरानी यूनिवर्सिटी है और फॉरेनर्स भी काफ़ी बच्चे आपको वहाँ दिखते हैं। तो पौंडीचेरी भी एक ऑप्शन अच्छा होता है साउथ वालों के लिए, तमिलनाडु है, केरला है, कर्नाटका है, ठीक है। तो अगर हम देखें लास्ट ईयर मैंने आपको बताया था 180 200 आपका जनरल के लिए सेफ स्कोर रहेगा, इतना तो आपको लाना पड़ेगा आउट ऑफ 300। लेकिन अगर हर साल देखें तो हर साल देखो एग्ज़ाम का भी लेवल डिपेंड करेगा कि कैसा एग्ज़ाम आया, लेकिन मोर और लेस हम यही मान के चलते हैं कि एग्ज़ाम का लेवल गिरेगा नहीं, एग्ज़ाम का लेवल ठीक ठाक सेम सा ही रहेगा, बल्कि बच्चे अपनी preparation का लेवल बढ़ाएंगे, preparation का लेवल बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ेगा तो कट ऑफ बढ़ेगी। तो आप मान के चलो 2-3 मार्क्स का कंपटीशन बढ़ जाएगा, अराउंड 5 मार्क्स, 10 मार्क्स, 12 मार्क्स आपकी कट ऑफ या फिर कह सकते हो जो आपका सेफ स्कोर है वो बढ़ जाएगा। तो इस टर्म अगर इस साल का हम देखें, अगर इस 225 का सेशन का हम देखें 2025 का, तो ये आपका बढ़िया स्कोर रह सकता है जनरल वाले बच्चों के लिए। अब यहाँ पे ओबीसी हैं तो वो अपने डिटेक्ट कर लेना 12 टू 15 मार्क्स, एससी वाले हैं तो वो अपना कर लेना 10 टू 15 मार्क्स, एसटी वाले हैं तो फिर से वो 10 टू 15 मार्क्स डिटेक्ट कर लेना इस ऑर्डर में, पीडब्ल्यूडी वाले अपना और डिटेक्ट कर लेना 70-80 मार्क्स, ठीक है। तो ये आपका पैटर्न रहेगा, आप अपनी अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख लेना, लेकिन आपका गोल ये होना चाहिए कि भैया मेरे को जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही मेहनत करनी है, मैं इतनी मेहनत कर दूंगा ताकि भले ही मेरा मेरी कैटेगरी में आराम से हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालोगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में ना। तो preparation की बात करें, अभी जैसे आज इलेवेंथ ऑफ नवंबर है, तो आराम से आप फिफ्टींथ ऑफ नवंबर में अपना मूड सेट करके अपना सब कुछ प्लानिंग व्लानिंग कर लो, आप टाइम टेबल बना लो कि भाई अगर आप अभी थर्ड ईयर में हो, ठीक है, या फिर आप फोर्थ ईयर में हो, या फिर आप कॉलेज पास आउट हो, अभी कुछ कर नहीं रहे, फिलहाल केवल आपको पढ़ना ही है, तो अच्छे से पूरा टाइम टेबल बना लो, भाई इतना दिन मुझे ये करना है, इतना दिन मुझे ये कवर करना है, दिन में इतने घंटे पढ़ना है, ये सब अपना आप टाइम टेबल बना लो, क्योंकि थोड़ी कंसिस्टेंसी चाहिए आपको। कंसिस्टेंसी चाहिए, ये नहीं कि एक दिन पढ़ लिया फिर छुट्टी मार ली, दो दिन बहुत अच्छे से पढ़ लिया 8-10 घंटे, फिर दो दिन किताब ही नहीं उठाई। तो ये थोड़ा कंसिस्टेंसी के साथ थोड़ा सीरियस होके preparation करनी पड़ेगी, क्योंकि इनके लिए बहुत फाइट है, ठीक है, इनके लिए बहुत फाइट है, पॉइंटों में भी आप रह जाओगे, ठीक, मैं पहले बता रहा हूँ। सारा खेल जो है इन्हीं तीन यूनिवर्सिटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा आपको फाइट मिलेगा। तो अभी बढ़िया टाइम है, शुरू कर दीजिए आप, ठीक है। और अगर आपको एग्जैक्ट देखना है कि भाई कौन कौन से सेक्शंस आपके इंपॉर्टेंट है, कैसे आपकी स्ट्रेटजी रहेगी, तो वो आप अभी जस्ट मैं बताऊंगा, हमारे coaching को भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा थोड़ा सा अपने ऊपर ट्रस्ट रखिए, ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है, आपने पढ़ाई हुआ एलएलबी में, बस हर एक चीज़ को स्ट्रक्चर वे में अरेंज करके रिफाइंड वे में एग्ज़ाम की डिमांड को समझ के आपको पढ़ना पड़ेगा। अब देखो, गौर करने वाली बात यह है कि यही सब चीज़ें हम एज ए एजुकेटर पहले से रिसर्च करके रखा हुआ है हमने, पहले से हम हमारा एक्सपीरियंस है कि हाँ भाई ये इंपॉर्टेंट है, इसको ऐसे याद करना, ये एक सही पैटर्न है, तो आपका इन चीज़ों में वो वाला टाइम है वो सेव हो जाता है। आपका फिर काम केवल इतना रह जाता है कि जो हम डायरेक्शन दे रहे हैं उसको फुलफिल करो। जितना हमने आज बता दिया पढ़ना इतना है तो उतना पढ़ो आप, ठीक है। लेकिन अगर आप सेल्फ करोगे तो ये सब काम आपको खुद ही करना पड़ेगा, एनालिसिस भी, आपको याद भी, आपको डिसिप्लिन भी, खुद को मोटिवेटेड भी रखना, ये सब चीज़ें आपको फिर खुद से करनी पड़ेंगी। लेकिन खुद से भी पॉसिबल है, वरना आप चाहो तो हेल्प भी ले सकते हो किसी की भी कोचिंग की। तो कोचिंग के रिगार्डिंग बात करें, अभी कोई स्पेसिफिक मैंने टाइम, क्योंकि अभी स्लॉट मेरे थोड़े से एक दो तो खाली हुए हैं, लेकिन मैं अभी श्योर नहीं हूँ कितने दिन तक वो खाली रहेंगे, क्योंकि आपके बहुत से एग्ज़ाम अभी आने हैं। यूजीसी नेट का एग्ज़ाम है, आपका एलएलएम का एग्ज़ाम है, एलएलबी थ्री ईयर का एग्ज़ाम है, फिर आईआईटी खड़गपुर का भी एग्ज़ाम आने वाले हैं। तो थोड़ा सा देखेंगे कि भाई आपके लिए कौन सा स्लॉट सही रहेगा, क्योंकि थोड़े बच्चों की स्ट्रेंथ पे डिपेंड करेगा कौन सा वाला स्लॉट चूज़ करना है। लेकिन मैं विद इन कुछ ही टाइम में इसको फ्रेम करके बता दूंगा। तो ये वीडियो मेरा बनाने का मेन पर्पज़ ये है कि बस अभी आप थोड़े से अटेंटिव मोड में आ जाओ। तो आप एक काम कर सकते हो, मेरे व्हाट्सअप चैनल पे मुझसे जुड़ सकते हो। सिंपली आप अगर चाहो तो जो यूट्यूब आप देख रहे हो, यूट्यूब पे अबाउट सेक्शन आपको दिखेगा, तो वहाँ पे अबाउट पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको नीचे जाओगे तो व्हाट्सअप चैनल लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप वहाँ से नहीं जाना चाहते तो फिर आप सिंपली ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज कर दीजिए nine three five zero one four five nine four seven कि that you are interested in regarding CUET PG LLM. तो मैं आपको एक हाईलाइट कर लूँगा, जब भी आपके बैचेस शुरू होंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन उसके रिगार्डिंग, कोर्स के रिगार्डिंग पहुँच जाएगा। थोड़ा सा टच में भी रहोगे मेरे, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आप सबके लिए। अच्छे से सभी preparation कीजिए, हम हमेशा आपके साथ हैं। और कुछ बच्चों ने तो खाली यूट्यूब पे पढ़ के भी एग्ज़ाम निकाला है, बहुत ही अच्छे अच्छे कॉलेजेस उनको मिले हैं जो भी उनको चाहिए था। कुछ बच्चों ने कोचिंग की हेल्प लेके भी जो भी उनको डिज़ायर्ड कॉलेज था वो उनको मिला है। ये डिमांड आपको देखनी है कि आपको कौन सी ज़्यादा बढ़िया सूटेबल तरीका आपको रहेगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कोई आपका डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो यूट्यूब सेक्शन में। कोई पर्सनल ऐसा डाउट है जो आप पब्लिकली नहीं पूछना चाहते तो आप इस नंबर पे मैसेज कर दीजिए। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको आपकी क्वेरी का रिप्लाई मिलेगा। वन जीरो वन परसेंट मैं हर एक बच्चे का रिप्लाई करता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखना, ये नहीं कि मैसेज किया है तो अभी तुरंत आधे घंटे एक घंटे में रिप्लाई मिलेगा। रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा, चाहे रात के एक बजे मिले, चाहे सुबह छः बजे मिले, पाँच बजे मिले। मोस्टली मैं इन्हीं टाइम्स में रिप्लाई करूँगा, क्योंकि इस टाइम मैं थोड़ा सा बैचेस से फ्री होता हूँ, क्लास से फ्री हो जाऊँगा तो उसके बाद मैं जितने बच्चों के मैसेज आए हैं मैं बारी बारी सबका रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए, पूरा सदा आप मेहनत लगा दो यार, क्योंकि यही टाइम है। फटाफट हम एक बार देख लेते हैं जो आपको मैंने बताया था कि syllabus के बारे में, जो मैं बता रहा था आपको कि syllabus क्या है इस Exam का। तो आप चाहो तो सीयूटी वाली ऐप की जो पीजी वाली जो वेबसाइट है वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। आपका जो लो L L M C O Q P fourteen subject code था लास्ट ईयर, तो इस बार देखते हैं क्या कोड होता है, मोस्ट प्रोबेबली सेम ही रहता है दो तीन साल से। तो तो ये आपका देखो यहाँ पे दिखेगा। पहला है आपका कि भाई general principles of a contracts, तो उसके अंदर आपको बता रखा है हिस्ट्री, कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट। तो इसके अंदर आप देखोगे, जैसे पता ही होगा आप सबको, कॉन्ट्रैक्ट्स दो टाइप के होते हैं, जनरल एंड स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स। तो आप देखोगे यहाँ पे जो हम पढ़ रहे हैं, जनरल कॉन्ट्रैक्ट्स भी ले लिए उसने, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स भी ले लिए हैं आपके, डिस्चार्ज वगैरह आपका जो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है वो भी इंक्लूड कर दिया आपका, सेल ऑफ गुड्स शायद स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट में करेगा, लेकिन मोस्टली बढ़िया से बढ़िया कॉन्ट्रैक्ट आप जो सोच सकते हो सारी चीज़ें यहाँ पे कवर कर दी हैं उसने, ठीक है। तो ये थोड़ा अच्छा है। कॉन्स्टिट्यूशन आपको पूरा दिखा दो, ये वर्ड वर्ड में लिख रखा है। सिलेबस तो देखो फॉर्मेलिटी है, इससे आप क्या ही ज़्यादा कंक्लूड कर लोगे, ठीक है। सिलेबस तो फॉर्मेलिटी है, आपको पता है कि ये सब चीज़ें तो आपके जो कोर्स है उसमें भी लिखा होगा, डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी। अब इसके अंदर आपको 36 से 51 याद करनी पड़ेंगी, याद करनी ही पड़ेंगी, ऐसी ही आती हैं कि भाई इनमें से कौन सा वाला डीपीएसपी इस बारे में बताता है, तो आप पता होगा वो आर्टिकल 48 में है, 50 में है, 38 में है, तो याद करनी पड़ेगी। आपसे सीधा पूछ लेगा कि फंडामेंटल ड्यूटी ये वाली कौन सी है, 51 ए की। तो थोड़ा क्रैमिंग वाला काम ज़्यादा है इसमें, ज़्यादा चीज़ों को याद करना पड़ेगा। बाकी करंट अफेयर के एक दो केस भले ही आ जाएं, बाकी करंट अफेयर से ज़्यादा इस एग्जाम के लिए लेना देना नहीं है, वो CLAT PG LLM में आपको मिलेगा। टोर्ट्स है आपके सिलेबस में, वाइकेरियस लाइबिलिटी है, तो आप देखोगे यहाँ पे कंज्यूमर प्रोटेक्शन 1986 है, लेकिन उन्होंने अभी तक भी अपडेट नहीं किया है। अब एक इश्यू स्टूडेंट के सामने ये आ सकता है, सर आईपीसी करें या बीएनएस करें। भैया देखो सिलेबस में अपडेट आपको फाइनली मिलेगा जब ये नोटिफिकेशन आ जाएगा 2025 का, लेकिन जितना मुझे पता है, जैसा अभी आपका एआईबी एग्जाम में भी दोनों ही पूछ रहा है, तो क्या पता आपके एग्जाम में भी दोनों से पूछ ले इसी सेशन में, वरना नेक्स्ट सेशन से तो 101% खाली बीएनएस पूछेगा, बीएनएसएस पूछेगा या बीएस से पूछेगा। लेकिन इस सेशन में अभी हमें देखना पड़ेगा कि वो दोनों पूछ रहा है या न्यू वाला पूछ रहा है या वो न्यू इंक्लूड नहीं कर रहा है। ये टोटली हमारा नोटिफिकेशन के बाद ये पूरा डाउट क्लियर होगा। मैं पूरा एक सेपरेट वीडियो बना के बता दूंगा कि न्यू पढ़ने हैं आपको या ओल्ड पढ़ने हैं। फैमिली लॉ के फिलहाल तो आप ओल्ड पढ़, पढ़ लो, ठीक है, जब तक तो नोटिफिकेशन नहीं आ रहा। या फिर आप एक काम कर सकते हो, क्रिमिनल लॉ को अभी स्किप कर दो, बाकी के subject rest of the subjects आप कवर कर लो, ताकि आपको विद इन वन मंथ या फिर 1.5 मंथ आपको पता लग जाए कि हाँ भाई क्रिमिनल लॉ मुझे ओल्ड पढ़ना है या न्यू पढ़ना है या दोनों पढ़ना है। तो आप अभी स्किप कर दो क्रिमिनल लॉ, बाकी के सब्जेक्ट्स आप कवर कर सकते हो। फैमिली लॉ है आपका, फैमिली लॉ में मोस्टली आपको दिख रहा होगा सक्सेशन एक्ट है आपका, हिंदू मैरिज एक्ट है, एडॉप्शन है, तो ये भी माइनॉरिटी वगैरह है। काफ़ी आप देखोगे पूरा का पूरा यूजीसी नेट वाला ही सिलेबस है। आईपीसी है, आईपीसी में आपको अलग अलग ऑफेंसेस के चैप्टर्स के नाम, सेक्शंस के नाम, पार्ट्स के नाम, छोटे छोटे जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स हैं उनके बारे में बताया गया। जनरल एक्सेप्शन है आपका।
तो आप देखोगे पूरा का पूरा मोस्टली इंडेक्स ही हो गया। हम्म, फिर भी कुछ सेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप ध्यान से याद करना। एग्जैक्ट पूछ लेता है ये कौन से सेक्शन की इलस्ट्रेशन है या फिर ये कौन सा ऑफेंस है। छोटी छोटी डेफिनेशन है। क्रैमिंग वर्क मैं फिर से बोल रहा हूँ ज़्यादा है। क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि आप कर नहीं सकते। क्वेश्चन की मेन दिक्कत ये है कि जितना वो पूछ रहा है उसके लिए थोड़ा सा आपको याद ज़्यादा करना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्ट टू जो मैं आपको बता रहा था, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स, इसके अंदर सेल ऑफ गुड्स पढ़ते हैं, इंडियन पार्टनरशिप पढ़ते हैं, लॉ ऑफ एजेंसी पढ़ते हैं, आपका श्योरिटी पढ़ते हैं। ये जो सिलेबस आपको दिख रहा है ये एग्जैक्ट यूजीसी नेट में पढ़ते हैं हम, ठीक है। तो यही इस एग्जाम की ब्यूटी है कि आपने शायद एलएलबी में भी इतना नहीं पढ़ा होगा, तो थोड़ा सा एक पर को हार्डवर्क लगेगा। कंपनी लॉ है आपका टू जीरो वन थ्री जो एक्ट है, सेबी एक्ट भी लिख रखा है। ये SEBI, FEMA, competition act, security वगैरह ये तो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर एक बच्चे ने पढ़े हों, ठीक है। लेकिन आप देखोगे पूछता है कंपटीशन एक्ट से क्वेश्चन पूछता है, दो क्वेश्चन पूछता है, सेबी से पूछ लेगा, फेमा से पूछ लेगा, ठीक है। तो यही इस एग्जाम की ब्यूटी है कि आपको थोड़ा सा शॉर्ट लिस्ट करना पड़ेगा कौन सा मुझे पढ़ना है। प्रॉपर्टी लॉ है, टीपीए है, लिस पेंडेंस क्या होता है, मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में पूरा टीपीए से भी काफ़ी क्वेश्चन आता है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ से भी क्वेश्चन आते हैं, तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ भी आपको पूरा दिख जाएगा, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट दिखेगा आपको यहाँ पे, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल एक्ट नाइनटीन एटी फाइव से भी क्वेश्चन आ सकता है, छोटे मोटे रिट्स के क्वेश्चन दिखेंगे आपको, कुछ डॉक्ट्रिन्स हैं आपके, legitimate expectation, doctrine of accountability, doctrine of proportionality, तो प्रोमिसरी एस्टोपल है, ये सब मतलब बेसिक कंसेप्ट है, आपको पता होना चाहिए। ड्रोइट एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम क्या होता है, रूल ऑफ ए लॉ क्या होता है, ठीक है, delegated legislation, family law two है आपका, Mohammedan law and Indian succession act जो भी आप पढ़ते हो, ये सारे इंपॉर्टेंट बियर एक्ट है। मुस्लिम लॉ के भी, वक्फ क्या होता है, डावर क्या होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा देखना, यहाँ पे मुस्लिम लॉ के भी आपको बहुत से ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे अनकोडिफाइड वाले, तलाक के रिगार्डिंग, डावर के रिगार्डिंग, कुछ बियर एक्ट्स के रिगार्डिंग मिलेंगे, जैसे ये आपका बियर एक्ट वाला क्वेश्चन हो गया यहाँ पे, ये बियर एक्ट वाले हो गए, तो ये पढ़ना पड़ेगा भाई आपको ना। तो पूरा यहाँ भी आप देखोगे फैमिली लॉ वाला ही सिलेबस है यूजीसी नेट का, फैमिली कोर्ट्स एक्ट है आपके यहाँ पे, environmental law one of the most important subject as per your UGC NET also and for this exam also. इसके अंदर भी आपको बहुत सी चीज़ें याद करनी पड़ती हैं। स्टॉकहोम टू जोहान्सबर्ग के डिक्लेरेशंस आपको याद करनी पड़ती हैं, date wise, year wise, place wise, क्या थीम थी उसमें, ठीक है। तो ये थोड़ा सा अच्छा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट भी है, लेकिन वास्ट है अपने आप में, बहुत से बियर एक्ट आपको पढ़ने पड़ते हैं, दिख ही रहा होगा आपको यहाँ पे अराउंड एट टू टेन बियर एक्ट्स होते हैं इसके अंदर। बाकी जब हम पढ़ेंगे तो मैं आपको और कुछ और बियर एक्ट्स भी बता सकता हूँ, ठीक है। तो लेबर लॉ है, लेबर लॉ अपने आप में वास्ट है पूरा का पूरा, दो सेमेस्टर्स में पढ़ाया जाता है थ्री एल एल बी में, अगर फाइव ईयर पढ़ रहे हो तो शायद उससे भी ज़्यादा लग जाए। तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है, ट्रेड यूनियन एक्ट है, मिनिमम वेजेस एक्ट है आपका। तो ये मिनिमम वेजेस एक्ट तो हाल ही फिलहाल में वैसे आपका रिपील है, क्योंकि इसके भी आप पे कोड ऑफ वेजेस एक्ट आ गया है जिसने फोर बियर एक्ट्स को रिपील कर दिया है, payment of bonus act, payment of wages act, equal remuneration act and minimum wages act, code on wages two zero one nine. तो ये थोड़ा सिलेबस देखोगे आप, इन्होंने अपडेट भी नहीं किया है, तो मतलब अजीब लगता है यार, इतनी बड़ी संस्था हो आप, लेकिन फिर भी अभी तक आपने अपडेट नहीं किया, वही पुराना घिसा पिटा चला आ रहा है आपका काम, ठीक है। तो ये आपका जुवेनाइल जस्टिस केयर एंड प्रोटेक्शन एक्ट है आपका 2000, इनसे भी क्वेश्चन आया हुआ है भाई, जुवेनाइल से भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो ये हर एक चीज़ यहाँ पे आपको दिखेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई इक्का दुक्का हम भले ही छोड़ दें, लेकिन इनसे क्वेश्चन आए हुए हैं। Jurisprudence one of the most important topic, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है। फिर आपका प्रोफेशनल एथिक्स है आपका, जो भी हम पढ़ते हैं अपना मूट कोर्ट वगैरह आपने करा होगा, या फिर आपने जो भी आर्बिट्रेशन वगैरह वाला काम है वो किया होगा, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाला किया होगा कि एक वकील की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, एडवोकेट एक्ट है आपका, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके मेजर जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के बारे में भी आप कह सकते हो। तो भाई पढ़ना पड़ेगा, आपके पास कोई चॉइस नहीं है, मेहनत तो करनी पड़ेगी। पब्लिक इंटरनेशनल लॉ है आपके पास यहाँ पे, पीआईएल वो काफ़ी बच्चों को बहुत डराता है ये, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन आते हैं इसके, फाइव क्वेश्चन भी आ सकते हैं, थ्री भी आ सकते हैं, फोर भी आ सकते हैं, क्योंकि यूजीसी नेट में पूरा का पूरा टॉपिक है, अराउंड फोर्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन आते हैं इसमें। इंडियन ह्यूमैनिटी इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ है, ह्यूमन राइट्स भी इसके अंदर आ जाता है, जैसे आपको दिख ही रहा होगा असाइलम वगैरह यहाँ पे, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, डब्ल्यू टी ओ है, वर्ल्ड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है। तो बहुत ये अपने आप में वास्ट है, और इससे कोई ये नहीं जो लिखा है वो इसी से पूछेगा, ठीक है, मतलब काफ़ी अच्छा अंदर जाके पूछता है चीज़ें काफ़ी डीप में। ह्यूमन राइट्स एंड प्रैक्टिस, उसके बाद R T I two zero zero five है, इससे एक क्वेश्चन लगातार आ रहा है सालों में आपके, अगर आपने देखा होगा तो ये भी कोई ऐसा नहीं है छोड़ने वाली चीज़ें, पढ़ना पड़ेगा। बैंकिंग एंड इंश्योरेंस से क्वेश्चन मिलेगा आपको, इससे भी एक क्वेश्चन आपको अल्टरनेट ईयर में दिख जाएगा, कई बार दो भी दिख जाते हैं। बैंकिंग एंड इंश्योरेंस लॉ पूरा का पूरा एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है आपका, तो शायद कई बच्चों ने पढ़ा होगा, कईयों ने नहीं पढ़ा होगा। देखो जो सब्जेक्ट आपने ऑप्शनल एलएलबी में नहीं पढ़ा है तो उसमें अभी टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आपने थ्री ईयर या फाइव ईयर में उसे ध्यान से नहीं पढ़ा है तो अब आप इतना ध्यान से पढ़ के भले ही वो क्वेश्चन कर लोगे उस सब्जेक्ट का, लेकिन जितना आपका टाइम इन्वेस्ट होगा और जितना उस सब्जेक्ट की डिमांड है उतना आपका आउटपुट नहीं मिलेगा। वो आप केवल एक क्वेश्चन के लिए फाइट कर रहे हो, दो क्वेश्चन के लिए फाइट कर रहे हो, लेकिन अगर उतना आप अगर डिफरेंट सब्जेक्ट्स में जो आने ही आने हैं, कॉन्स्टिट्यूशन है, फैमिली लॉ है, आईपीसी है, आपका टोर्ट है, लेबर लॉ है, आईपीआर है, इनमें इन्वेस्ट करोगे तो शायद आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो प्रायोरिटी ऑर्डर सेट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ वो ज़रूर देख लेना आप। एडीआर है आपका, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है ये, आर्बिट्रेशन, कंसिलेशन, नेगोशिएशन, मीडिएशन क्या क्या होता है, क्या क्या टेक्निक्स होती हैं, फुल फॉर्म्स वगैरह मिलेंगी। बीआर एक्ट से काफ़ी क्वेश्चन आता है, आर्बिट्रेशन कंसिलेशन से। सीपीसी लिमिटेशन एक्ट मिलेगा, इससे क्वेश्चन आता है आपका। CPC one of the vast subject है, पूरा ऑर्डर्स ध्यान रखना, कौन सा ऑर्डर किसके बारे में है, कौन सा सेक्शन किसके बारे में है। तो पढ़ने को बहुत कुछ है, हालांकि देखो अगर बिल्कुल बाय हार्ट हर एक चीज़ अगर आप पढ़ने बैठ जाओगे, अभी आप केवल रिवीजन वाला काम कर सकते हो, ठीक है, स्क्रैच से नहीं पढ़ सकते, स्क्रैच वाला टाइम है ही नहीं, क्योंकि ये सब चीज़ें थ्री ईयर में भी आप देखोगे नहीं पढ़ाई गई होंगी, क्योंकि सारे सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट सब कुछ दे दिया है। और ज़रूरी नहीं है कि आपकी यूनिवर्सिटी का सिलेबस भी इतना वाइड हो, इसने बनाया है according to your central university admission test या कॉमन यूनिवर्सिटी एडमिशन टेस्ट, तो उसके लिए सिलेबस बनाया आपने, चाहे प्राइवेट से किया हो, स्टेट से किया हो, चाहे कोई ऐसे ही रैंडम किसी कॉलेज से कर लिया हो, वहाँ पे इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं मिलेगा, कोर्स काफ़ी छोटा होता है, ठीक है। इवन कुछ सब्जेक्ट्स में आप देखोगे कि डीयू में भी नहीं पढ़ाया गया, लेकिन फिर भी यहाँ पे सिलेबस में इतना ज़्यादा डिटेल में ऐड ऑन कर दिया है, तो पढ़ना पड़ेगा, कोई चॉइस नहीं है, ठीक है, क्योंकि सिलेबस में है। बाकी एक बार देखते हैं 2025 का सिलेबस, क्या पता, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम देख रहे हैं कि ये एक जायज़ सिलेबस नहीं है कि सभी कुछ ही दे दिया आपने इसके अंदर। IPR one of the most important subject, ठीक है, काफ़ी आने वाले टाइम में आपका सब कुछ इसी पे बेस्ड होने वाला है। काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस अगर आप करना चाहते हो इसमें तो एक अच्छा कैरियर बना सकते हो इसमें। तो इसमें भी आप देखो पूरा का पूरा अगर स्पेशलाइजेशन करी है, ऑप्शनल लिया है आपने, किसी अच्छे कॉलेज से अच्छे इंस्टीट्यूट से पढ़ा है तभी आप कर पाओगे, वरना आईपीआर भी आपको ऊपर से चला जाएगा, समझ में नहीं आएगा। क्रिमिनोलॉजी में पीनोलॉजी, विक्टिमोलॉजी ये तक पूछता है, और इससे भी क्वेश्चन आता है भाई, एक क्वेश्चन या दो भी पूछ सकता है, वरना एक तो आता ही आता है, कई बार दो भी देखा गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, पनिशमेंट के टाइप्स वगैरह, तो पढ़ने को बहुत कुछ है, ठीक है। आईओएस इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट, ये भी है आपका एक, ये भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है, पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तो आप क्यों इतना टाइम इन्वेस्ट करोगे, ये भी ऑप्शनल सब्जेक्ट है, लेकिन क्वेश्चन इससे भी एक आता है, इससे भी एक दो आता है। अब गौर करने वाली बात है, अगर इन दोनों में अगर आपको चॉइस करनी पड़े तो इसे पढ़ो आप, क्यों? क्योंकि ये यूजीसी नेट लॉ का भी सिलेबस का पार्ट है, तो अगर यहाँ पढ़ लोगे तो यूजीसी नेट की preparation हो जाएगी। तो स्मार्ट वर्क यही है कि आपको जो भी मैंने एनालिसिस दे रखा है उसमें मैंने यही बताया कि देखो ये आपके हैं LLM के सिलेबस के सब्जेक्ट और ये हैं आपके यूजीसी नेट के सिलेबस के सब्जेक्ट। तो आप ये देख लो कि कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, तो आप वो वाले सब्जेक्ट करो जो दोनों में कॉमन है, उनको आप पहले प्रायोरिटी सेट करो, क्योंकि वो आपको यूजीसी नेट में भी पढ़ने हैं। तो क्यों ना क्यों ऐसा किया जाए कि आज ही हम उन्हें अच्छे से कर लेते हैं ताकि यूजीसी नेट के लिए हमें अलग से परेशानी ना होना पड़े। और जब आपका ये वाला काम हो जाता है तब आप रेस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स हैं आपके जो रह गए उन पर आप अटेम्प्ट मार सकते हो फटाफट समरी वे में, ठीक है। लॉ ऑफ एविडेंस है, हालांकि evidence procedure law UGC NET में नहीं आता है, लेकिन इस फॉर इस Exam के लिए, Exam पर्पज के लिए सीपीसी, लॉ ऑफ एविडेंस, ठीक है, तो भाई ये आपको पढ़ना पड़ेगा, सीआरपीसी पढ़ना पड़ेगा, आपके यूजीसी नेट में भले ही नहीं आते, लेकिन प्रोसीजर लॉ, प्रोसीजर लॉ यहाँ पे काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछता है, तीन चार क्वेश्चन इनसे मिलेंगे आपकी सीआरपीसी से, एविडेंस से दो तीन क्वेश्चन, तीन चार क्वेश्चन आईपीसी से मिलेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूरा पढ़ना पड़ेगा आपको, ये जो जितना भी दे रखा है हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, लीडिंग मिसलीडिंग वगैरह। टैक्सेशन, इनकम टैक्स एक्ट है आपका, सीजीएसटी एक्ट है, फिर से टैक्सेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक दो क्वेश्चन आपको हर साल दिखते हैं यहाँ से। Intellectual property rights to यानी कि और एडवांस वर्जन आपको जो बायोडाइवर्सिटी का लॉ है आपके डिज़ाइन वगैरह है, ट्रिप्स वगैरह है, यानी कि आप देख रहे हो ये ऑप्शनल वाले बच्चे ने लिया होगा वही कर पाएगा, ठीक है, हर एक बच्चा नहीं कर सकता ये चीज़ें। तो आप चाह के भी इनमें इन्वॉल्व मत हो जाना क्योंकि आपने नहीं हैंडल कर पाओगे, क्योंकि ऑप्शनल नहीं लिया तो आप क्या हैंडल कर पाओगे। डब्ल्यू सी सी भी, ये भी ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है आपका, और इससे भी एक दो क्वेश्चन, एक बार तो इससे दो क्वेश्चन आए थे। सदरलैंड थ्योरी वगैरह इसके अंदर होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें। तो जो जो मेन मेन चीज़ें हैं आपको वही बताई जाएंगी कि हाँ ये करो आप, इस तरीके से पढ़ो आप। तो बस इस एग्ज़ाम की यही ब्यूटी है, बाकी कोई ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से घुमा के क्या ही पूछ लिया। बस यही है कि वैरायटी ज़्यादा है, सब्जेक्ट्स ज़्यादा है, आपको शायद उसने आपने पता है कि भाई इसके बारे में नहीं सुना होगा और वही बेसिक सी चीज़ आपसे बेसिक सा कुछ पूछ लेगा उसके रिगार्डिंग, बेसिक सा कोई कंसेप्ट पूछ लेगा, डेफिनेशन पूछ लेगा, या फिर उस बी आर एक्ट में से कोई सेक्शन पूछ लेगा जो मोस्ट कॉमन है आपका। तो यही से यही वो खेलेगा आपके साथ, क्योंकि उसे पता है कि बच्चे में ये कमी है। तो फटाफट आप इस एग्ज़ाम में जो भी आपका फेवरेट टॉपिक है एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग, डिमांड के अकॉर्डिंग, उन सब की लिस्ट बना लो कि हाँ भाई मैं इस प्रायोरिटी से अपनी preparation करूँगा, तो वही आपको हेल्प करेगा। तो थोड़ा सा सेट हो जाइए, माइंड को थोड़ा सा फोकस कीजिए और preparation शुरू कर दीजिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।